Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज का लेक्चर बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि आज हम factorial रिलेटेड क्वेश्चन करने वाले हैं। ध्यान से इस इक्वेशन को देखिए, one by nine factorial plus one by ten factorial is equal to n by eleven factorial, और हमें एन की वैल्यू निकालनी है। We need to find the value of n. ये इक्वेशन सॉल्व करने से पहले हमें factorial क्या होता है ये क्लियर होना चाहिए। तो मैं पहले ये जो सिंबल है इसका मतलब बता देता हूं, जिसको नहीं पता वो बड़े ध्यान से देखिएगा। पहली बात तो factorial जो है, factorial जैसे फाइव का factorial, ऐसे फाइव के बाद ये सिंबल लगाते हैं, और इसको लिखने का एक और तरीका रहता है ये फाइव factorial, दोनों में से किसी भी तरीके से यूज करना आ सकता है, तो दोनों मेथड पता होने चाहिए। अब है बहुत सिंपल, फाइव factorial क्या होता है, फाइव से स्टार्ट कर दीजिए, five multiply four multiply three multiply two multiply one, five से लेकर वन तक मल्टीप्लाई करते जाइए। यानी कि जिस नंबर का factorial है वहां से स्टार्ट करिए और कहां तक जाना है, वन तक जाना है, और सबको क्या करना है, मल्टीप्लाई। बस इतनी सी बात है। अब जैसे मान लीजिए थ्री का factorial है तो थ्री factorial क्या होगा, थ्री टाइम्स टू टाइम्स वन, और जिसका आंसर क्या होगा, सिक्स होगा। तो पहले तो इसी में एक ट्विस्ट क्या है वो देखते हैं। जैसे मान लीजिए टेन factorial है, ये ऊपर अब यूज हो रहा है ना टेन factorial, वैसे तो ये क्या है, टेन मल्टीप्लाई नाइन मल्टीप्लाई एट, ये करते जाइए कहां तक, वन तक है। तो ये टेन से लेकर वन तक जाने वाली बात, लेकिन इसको लिखने का एक और तरीका है। मैं इसको देखो क्या लिख सकता हूं, जैसे टेन मल्टीप्लाई नाइन मल्टीप्लाई, आगे देखो एट से वन तक जा रहा है ना, एट से वन तक जाने वाले को हम सीधा ऐसे एट factorial भी तो लिख सकते हैं कि मैं पूरा ना लिखना चाहूं तो एट factorial लिख दूं। तो ये टेन मल्टीप्लाई नाइन क्या बनेगा, नाइनटी, और साथ में eight factorial. That means ten factorial को आप नाइनटी मल्टीप्लाई एट factorial लिख सकते हो। सिर्फ यही नहीं, जरूरी नहीं कि यहां पर जैसी जरूरत हो वैसा चल सकते हैं। मान लो इसी को आप ऐसे भी लिख सकते थे, टेन मल्टीप्लाई नाइन factorial, नाइन से स्टार्ट कर दो, नाइन से आगे वन तक क्या होता है, नाइन factorial. तो इसको ऐसा भी लिखा जा सकता है। तो आई होप पहले तो ये factorial वाला कंसेप्ट समझ आया कि उसका मतलब क्या है। अब हम इक्वेशन को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। ध्यान से देखिएगा अब इक्वेशन को कैसे करेंगे।
Equation में मैंने देखना है कि यहां 9 factorial है, यहां 10 factorial है और यहां पर 11 factorial है। तो सबसे बेस्ट काम क्या करने वाले हैं, बड़े ध्यान से देखना, बहुत अच्छे से समझ आएगा। This is 1 by nine factorial. अब मैं 10 factorial को देख लेना ध्यान से क्या कर रहा हूं, 10 factorial को 10 मल्टीप्लाई 9 factorial लिख रहा हूं, राइट। अभी लिखना सिखाया, 10 को 10 मल्टीप्लाई 9 factorial लिख दिया, और इधर जो 11 है इसको 11 मल्टीप्लाई 10, आगे 9 आएगा ना तो पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, इसको भी मैंने 9 factorial लिख दिया। इसलिए सिखाया था वो करना क्योंकि यहां पर अप्लाई करना था। अब मेरे लिए तो यहां पर देखो 9 factorial यहां भी आ रहा है, यहां भी आ रहा है, यहां भी है, यहां इक्वल का साइन है। आपके पास रास्ते कई हैं, आप चाहो तो 9 factorial डिनोमिनेटर में से कॉमन निकाल लीजिए। 9 factorial डिनोमिनेटर में से कॉमन निकालेंगे तो क्या बनेगा, बाहर 9 factorial आ जाएगा, और ये 9 factorial बाहर आ चुका है तो ये तो 1 बाई वन ही रह गया, क्योंकि इसकी जगह पर कुछ भी नहीं आएगा तो 1 आएगा। और यहां मेरे पास क्या बचता है, सिर्फ 1 बाई टेन, राइट। और इधर 11 को 10 से मल्टीप्लाई करोगे तो 110 साथ में 9 factorial. आई होप ये स्टेप समझ आया होगा कि यहां पर जो डिनोमिनेटर में 9 factorial था ना, उसको हमने बाहर लिख लिया। अब ये 9 factorial और ये 9 factorial दोनों हमने खत्म करने हैं। Basic concept से देखें तो मेथड होता है multiplying both sides by 9 factorial. दोनों तरफ 9 factorial से मल्टीप्लाई कर दो, ये 9 factorial भी खत्म हो जाएगा, ये भी खत्म हो जाएगा। दूसरा मेथड आपको सिखाया होता है क्रॉस मल्टीप्लाई। वो क्या होता है, जैसे ये 1 बाय वन तो मतलब 1 बाय वन को अकेला 1 भी लिख सकते हो। मैं सिर्फ 1 बाय वन इसलिए लिख रहा हूं, कुछ लोग भूल जाते हैं कि 1 को एज ए फ्रैक्शन लेना है, सॉल्व करना है, इसलिए। और ये 9 factorial दूसरी तरफ ऊपर चला जाएगा तो 9 multiply 9 factorial divide by 110 into 9 factorial. अब देखिए 9 factorial and 9 factorial cancel. आपको याद है मैंने यहां पे कहा था कई मेथड है, आप चाहते <clears throat> तो यहां पर सीधा एक स्टेप कर सकते थे, multiplying both sides by 9 factorial, और इस टर्म को भी 9 factorial से मल्टीप्लाई करते, इसको भी करते, इसको भी करते। उसका मतलब होता है सभी टर्म्स को कर देना और हर टर्म में से 9 factorial खत्म हो जाता, तो भी आप यहां पर पहुंचते। अब ये फाइनली इसका स्टेप मेरे पास क्या बन रहा है, मैं सबसे ऊपर वाला स्टेप रिमूव कर रहा हूं और वहीं पर ये एक और भी रिमूव कर देते हैं। ये देखिए अभी मेरे पास क्या बन रहा है, इसको मैं एक्चुअल में है तो मेरे पास ये यही ना one plus one by ten, is equal to nine over one hundred ten. अब तो सिंपल सी इक्वेशन सॉल्व करनी है। यहां पर जैसे ये नीचे वन था, अब देखो वन और टेन का एलसीएम क्या होता है, मैं तरीका बताऊं तो टेन, इस टेन को वन से मल्टीप्लाई करो, टेन मल्टीप्लाई वन टेन, ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई, और यहां पर वन का वन ही रहेगा। और अगर किसी को अगर किसी को इस स्टेप में प्रॉब्लम है कि ये कैसे आया, तो आप एक कमेंट बॉक्स में मैसेज कर दीजिएगा, इसका सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, आपको लिंक आपके कमेंट के रिप्लाई में ही मिल जाएगा। ठीक है जी। और अब देखिए, अब टेन प्लस वन क्या होगा, ten plus one is eleven, so we get eleven by ten is equal to n over one hundred ten. Cross multiply करना है सिर्फ, ये जो वैल्यू है इसको उठा के इधर ले आइए, eleven multiply one hundred ten upon ten is equal to n, और जीरो से जीरो कट जाएगा, जीरो एंड जीरो कैंसल्ड। अब इलेवन मल्टीप्लाई इलेवन क्या होता है, वन ट्वेंटी वन। तो देखिए जी, n की वैल्यू यहां पर मेरे पास क्या होने वाली है, वन ट्वेंटी वन होने वाली है। तो आई होप कि आपको ये कंसेप्ट समझ आया होगा, factorial क्या होता है, कैसे factorial को इंप्लीमेंट करते हैं इक्वेशन सॉल्व करते वक्त। जैसे यहां पर इक्वेशन में factorial आया था, तो इजीली समझ आ सकता है, थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत होती है। तो अगर आपको आज का वीडियो फ्रूटफुल लगा है, समझ आया है, तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। Thank you so much.